तो आज मैं सॉल्व कर रहा हूँ ये Pyraminx Cube. अब इसमें देखिए क्या है, एज कौन से हैं और सेंटर कौन से हैं। ये तो कॉर्नर है, टिप हो गए कॉर्नर, और टिप से जो लगा हुआ है ये ये पीस टिप से लगा हुआ है, यहाँ ये टिप से लगा हुआ है, यहाँ ये टिप से लगा हुआ है, ये है सेंटर के, ठीक है, ये मूव नहीं होते हैं। और ये है एजेस के, ठीक है, ये टिप से जो लगा हुआ है वो है सेंटर, यानी कॉर्नर से जो लगा हुआ है वो सेंटर है, और इसके यहाँ पे बगल बगल में ये एजेस हैं। तो ये हो गए कॉर्नर, ये हो गए सेंटर और ये हो गए एजेस। तो तीन, एक साइड में देखिए तीन कॉर्नर और ये तीन सेंटर और तीन एजेस। तो अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करते हैं। इसको सॉल्व करने का तरीका ये है, आप टिप से ही डिसाइड होगा उसका सेंटर। तो यहाँ पे देखिए मैं एक पीला पीस लेता हूँ टिप के, तो इसमें भी, इस टिप में भी वो पीला होना चाहिए, रोटेट करके, हाँ ठीक है, पीला इसमें भी है और यहाँ भी पीला होना चाहिए, तो इसमें पीला नहीं है, ठीक है। हमने पीला लिया, दो पीला तो हमें मिल गए टिप के, लेकिन इसमें पीला नहीं मिला। तो अब क्या करेंगे, इस बेस पे हमें पीला नहीं मिला, यानी कि इस टिप में पीला नहीं है, तो अब एक टिप बचता है, चार टिप होते हैं इसमें, एक टिप बचता है, यहाँ पे पीला है, ठीक है। तो अब ये बेस हम ले लेंगे, ये वाला, इस टिप को छोड़कर यहाँ पे हमें पीला मिल जाएगा इस टिप में, तो यहाँ ये वाला ले लेंगे। तो अब देखिए इसको इधर रोटेट कर दीजिए, ये पीला इधर मिल गया, इसको रोटेट कर दीजिए, ये पीला इधर मिल गया। अब इस टिप में एक पीला होगा, यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे पीला है। अब क्या करेंगे, अब ये पीला जो है इसको अपने सेंटर से मैच करेंगे पहले, यहाँ हमने इस सेंटर से मैच किया और इसको ये दोनों लेयर एक साथ घूमता है, यहाँ ले आइए। अब इस टिप को भी अपने सेंटर से मैच करिए, यहाँ पे इस टिप को मैच किया और ये दोनों लेयर एक साथ घुमाएंगे और इसको भी यहाँ पे कर लिया। अब ऊपर वाला टिप एक बचा, इसको भी अपने सेंटर से मैच कर लीजिए, यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, यहाँ पे है, और ऊपर वाले लेयर को ये दोनों लेयर घूमेगा, इसको भी यहाँ कर लीजिए, ठीक। अब ये कॉर्नर अपने सेंटर से मैच है, देख रहे हैं ना, ये कॉर्नर अपने सेंटर से मैच है। अब इसको कर देंगे बेस में, यानी कि हमारा तीनों सेंटर मैच हो चुका है और कॉर्नर भी मैच हो चुका है। अब इसको बेस में कर देंगे इस तरीके से, ऐसे। अब ऐसे क्यूब को पकड़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा तीन सेंटर लग चुका है। अब देखिए यहाँ ये एजेस हैं, ठीक है, ये एजेस हैं, ये एजेस हैं। यहाँ पे देखिए टिप से जो सटा रहेगा वो सेंटर रहेगा, वो रोटेट नहीं होता। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे ये एजेस, एक एजेस यहाँ पे अगर डालेंगे तो उसमें होना चाहिए पीला और यहाँ सेंटर से मैच हो तो यहाँ पे रेड।
तो अब हम ऊपर वाले लेयर को रोटेट करके चेक करेंगे क्या कोई बेस का कलर यानी कि पीला ऊपर वाले लेयर में है या नहीं। यहाँ पे देखिए एक पीस हमें मिला है जिसमें पीला है और ब्लू है।
यहाँ पे ऊपर के साइड में हमें मिला है पीला और ब्लू, तो इसको ही पहले सॉल्व कर लीजिए। जो मिला है यानी कि ये बेस का कलर है पीला, नीचे का कलर है, तो ये मिला हुआ है, तो इसको सॉल्व कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए दोनों सेंटर कौन से हैं, ब्लू और ये पीला, तो यानी कि ये पीस जो है यहाँ का है। अब इसको सेट कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे ब्लू और यहाँ पे पीला। अब इसको दाहिने साइड रखिए, ये जाना है नीचे ऐसे, ठीक है। अगर इस साइड कर लेंगे तो इस तरह से रोटेट होगा, तो क्या चले जा रहा है, ब्लू चले जा रहा है नीचे। तो हमें पीला नीचे भेजना है, इसलिए इसको हम दाहिने साइड रखेंगे। अब देखिए इसको अगर डायरेक्ट भेज देते हैं नीचे तो ये हमारा यहाँ से सेंटर एक मिस हो जाएगा, ठीक है। तो इसको पहले सेपरेट कर दीजिए बाएं साइड मोड़ के। अब ये वाला लेयर, ये दोनों लेयर ऊपर ले आइए और इसको जहाँ से हमने रोटेट किया था वहाँ कर दीजिए। अब ये देखिए एज अपने सेंटर से मैच हो गया और इसको नीचे कर दीजिए। एक एज हमारा अपने सही जगह पे सेट हो चुका है। अब इसी तरीके से कोई एक पीस देखिए ऊपर के लेयर में, यहाँ पे देखिए अब मिल चुका है हमें, ये बाहर आ चुका है, कौन सा, रेड और पीला, यानी कि लाल और पीला बाहर आ चुका है। अब यहीं पे ये सेट होगा और अपने सही जगह पे है। अगर मान लीजिए यहाँ होता तो उसको यहाँ रखते, ये लेयर ऐसे रोटेट करेंगे, ये देखिए ये सेट होता है यहाँ पे। नीचे करके मैं इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आसानी हो। अब इसको सेव कर दीजिए, इधर करके बाएं साइड सेव कर दीजिए और इसको ऊपर उठा लीजिए और जो हम पीस ले गए थे बाएं साइड उसको दोबारा से दाहिने साइड करेंगे और ये देखिए एज जो है वो अपने सेंटर से मैच हो गया। अब इसको नीचे कर दीजिए। तो इस तरीके से बहुत आसानी से हमने दो पीस अपने सही जगह पे सेट कर लिया। अब यहाँ एक पीस देखिए, ये अपने सही जगह पे सेट तो है लेकिन गलत तरीके से, यानी कि पीला नीचे और ग्रीन ऊपर होना चाहिए था। इसको निकाल के यहाँ कर लीजिए या यहाँ कर लीजिए। तो चलिए मैं दाहिने साइड निकालता हूँ। ऊपर किया, ऊपर वाले लेयर को बाएं साइड कर दिया और इसको नीचे कर दिया। अब ये पीस हमारा ऊपर निकल के आ गया। अगर हम इस पीस को दाहिने साइड रख दें, अब नीचे करके देखिए यहाँ पे सेट तो हो जाएगा लेकिन फिर गलत तरीके से सेट हो जाएगा। तो इस पीस को हम रखेंगे बाएं साइड में। अब ये बाएं वाला लेयर मुड़ेगा, कैसे, इसको अब दाहिने साइड कर दीजिए और ये वाला लेयर बायां लेयर ऊपर करिए और इसको वापस से अपने सही जगह पे करिए। अब ये मैच हो गया सेंटर के साथ और इसको नीचे कर दीजिए। इस तरीके से बड़े आसानी के साथ हम नीचे का लेयर और ये फर्स्ट लेयर बना सकते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए ये बेस हमारा पीला बन चुका है और इसका एक लेयर, ठीक है, एक लेयर ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब हमें ये सिर्फ बनाना है सेकेंड लेयर और ये टिप इसको कहीं से भी रोटेट करके आप मैच कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करना है। अब यहाँ पे जो दोनों कलर आपको दिख रहे हैं, रेड और ये ग्रीन, यहाँ पे ब्लू और रेड और यहाँ पे ब्लू और ग्रीन, ये दोनों कलर सेम होने चाहिए, सेम होने चाहिए। यहाँ रेड है तो यहाँ भी रेड, यहाँ ब्लू है तो यहाँ भी ब्लू, और यहाँ ग्रीन है तो यहाँ भी ग्रीन, ठीक है। कैसे करेंगे इसको, तो एज को आप घुमाइए, रोटेट करिए, और ये दोनों कलर, नीचे के दोनों कलर इसमें होने चाहिए, यानी कि यहाँ ब्लू हो और यहाँ पे ग्रीन हो, ये नहीं है। यहाँ पे रेड हो, रेड है लेकिन यहाँ पे ग्रीन नहीं है। और इसी तरीके से यहाँ पे रेड हो और यहाँ पे क्या हो, ब्लू हो। तो अब ऊपर वाले लेयर को एक बार रोटेट करिए, आप चेक करिए, ये पीस तो यहाँ पे सही नहीं है, ये पीस भी सही नहीं है, ये पीस भी अभी सही नहीं है। तो एक बार और रोटेट करिए। अब देखिए यहाँ पे ब्लू आ चुका है, यहाँ पे ग्रीन आ चुका है। अब एक ही पीस हमको चाहिए जो अपने सही जगह पे हो, एज के एक ही पीस हमको चाहिए जो अपने सही जगह पे हो, और उस पीस को हम रख देंगे पीछे के साइड में, ठीक है, ये पीछे के साइड में। और अब इसको इस तरीके से करेंगे, दाहिना लेयर नीचे और एक बार फिर बायां लेयर नीचे। अब दाहिने लेयर को ऊपर और फिर बाएं लेयर को ऊपर। अब क्या होगा, एक पीस यहाँ नीचे से हमारा निकल कर यहाँ देखिए इस साइड आ जाएगा। अब इसको हम यहाँ पे सेट कर देंगे और जैसे ही हम सेट करेंगे सारे ऊपर के जो हमारे एजेस हैं वो एक कलर के हो जाएंगे। देखिए कैसे इसको सेट करने का तरीका हमको पता है। इसको पहले सेव कर दीजिए दाहिने साइड और बायां वाला लेयर ऊपर कर लीजिए और इसको अपने जगह पे कर दीजिए और ये एज हमारा सेंटर से मैच हो जाएगा। अब इसको नीचे कर दीजिए और इसी तरीके से जब हमारा नीचे का लेयर बनेगा और ऊपर अब चेक करेंगे, यहाँ पे देखिए दोनों कलर सेम हो गए, यहाँ देखिए दोनों कलर सेम हो गए, यहाँ भी देखिए दोनों कलर सेम हो गए। और यहाँ पर हमने पहले ही बताया था टिप के नीचे जो रहता है वो सेंटर रहता है, तो टिप को रोटेट करके इस तरीके से रोटेट करके उसके सेंटर से मैच कर दीजिए। अब ये सेंटर से मैच हो गया। अब ऊपर वाले लेयर को रोटेट करके सेंटर जो है वो उसके दोनों सेंटर से मैच कर लीजिए। यहाँ रेड है तो इसको ले चलिए रेड के पास, यहाँ पे देख रहे हैं ये रेड के पास आ चुका है, यहाँ सेंटर, यहाँ सेंटर, यहाँ सेंटर, ये रेड से मैच हो चुका, ये ब्लू से और ये ग्रीन से। अब देखिए ये दोनों कलर ग्रीन है, यहाँ होने चाहिए, ये दोनों कलर यहाँ होने चाहिए और ये दोनों कलर यहाँ होने चाहिए। तो इसका डायरेक्शन जो है वो इस साइड है, दाहिने साइड, ठीक है, दाहिने साइड। तो अब हम बाएं साइड को रोटेट करेंगे कैसे, ये बाएं वाला लेयर ऊपर उठाएंगे और इसको ऊपर वाले लेयर को बाएं साइड घुमाएंगे। बहुत आसानी के साथ करूंगा, बहुत धीरे धीरे।
ऊपर करिए, ऊपर वाले लेयर को बाएं साइड घुमाइए, नीचे करिए, ऊपर वाले लेयर को बाएं साइड घुमाइए, ऊपर करिए, ऊपर वाले लेयर को बाएं साइड घुमाइए, नीचे करिए और इस तरीके से आपका ये Pyraminx Cube बहुत आसानी के साथ सॉल्व हो गया है ना। बहुत आसान ये Pyraminx Cube सॉल्व करना। तो हर लेयर में आपको चार मूव्स करने हैं और चार मूव्स में ही ये Pyraminx Cube सॉल्व हो जाता है। अगर फिर भी आपको कहीं नहीं समझ में आता है इस क्यूब को सॉल्व करना तो कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए।